How to delete Instagram story after 24 hour तो इन 2023। तो अगर आप इंस्टाग्राम पर आप कंप्लीटली बिगिनर है और आपको नहीं पता कि इंस्टाग्राम की स्टोरी को कैसे डिलीट करना है आफ्टर 24 आवर, तो आज का जो टॉपिक है आप लोगों के लिए यूजफुल होगा। यहाँ पर गाइस समटाइम्स इंस्टाग्राम में एक प्रॉब्लम होता है कि इंस्टाग्राम में जब भी आप कोई स्टोरी को ऐड करते हो, यानी कि जब भी कोई स्टोरी लगाते हो, तो आफ्टर 24 आवर के बाद जो स्टोरी है वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाता है, राइट। लेकिन समटाइम्स ऐसा होता है कि जो इंस्टाग्राम का स्टोरी है आफ्टर ट्वेंटी आवर कंप्लीट होने के बाद भी जो इंस्टाग्राम का स्टोरी है वो डिलीट नहीं होता, यानी कि वो वहीं पर ही रह जाता है। तो ऐसे में उस स्टोरी को कैसे डिलीट करना है, तो सबसे पहले यहाँ पर मैं जाऊँगा अपने इंस्टाग्राम की स्टोरी में कोई भी दो तीन फोटोज़ लगा दूंगा। तो यहाँ पे मैंने टैप किया एक दो, तो ये तो मैं टोटल मैं तीन फोटोज़ यहाँ पे लगा दिया जो कि एक रैंडम फोटोज़ हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं इसको जाऊँगा और इसको मैं डायरेक्टली यहाँ पर सेट कर दूंगा और उसके बाद ये डायरेक्टली फोटोज़ है जो यहाँ पर लग जाएगी, राइट। तो ये डायरेक्टली यहाँ पर सेट हो चुकी है। तो यहाँ पर फाइनली जो मेरा स्टोरी है वो यहाँ पे लग चुका है। अब इसके बाद डायरेक्टली मैं इंस्टाग्राम ओपन करूँ तो यहाँ पर मेरा स्टोरी दिख जाएगा और ये जो स्टोरी है गाइस आफ्टर 24 our के बाद ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा। लेकिन समटाइम्स ऐसा होता है कि मेरे साथ एक ऐसा प्रॉब्लम होता है, प्रॉब्लम ये होता है कि जो इंस्टाग्राम का स्टोरी है मेरा 24 आवर के बाद भी डिलीट नहीं होता है। तो ऐसे सिनेरियो ये जो प्रॉब्लम है सिर्फ मुझे नहीं होता, ये I know कि ये प्रॉब्लम आपको भी होता है कि कभी कभी 24 आवर के बाद भी आपका स्टोरी डिलीट नहीं होता है। तो ऐसे में गाइस मैं क्या मैं इस समय जब भी मेरे साथ ऐसा कोई प्रॉब्लम होता है, स्टोरी मेरा डिलीट नहीं होता ट्वेंटी आवर के बाद, तो मैं एक स्टेप है जो यहाँ पर अप्लाई करता हूँ और वही स्टेप आप भी अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर जो मेरे केसेस में जब मैं अप्लाई करता हूँ तो वो है डायरेक्टली मैं जाता हूँ डायरेक्टली इंस्टाग्राम के सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में जाने के बाद डायरेक्टली तो ऐसे में जब भी मैं जाता हूँ डायरेक्ट जाता हूँ एप्लीकेशन मैनेजमेंट में, उसके बाद जाता हूँ ऐप सेटिंग्स में। ऐप सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर डायरेक्टली जो है ऐप लिस्ट, यानी कि जितने भी एप्लीकेशन की जो लिस्ट है वो यहाँ पर दिख जाते हैं। उसके बाद डायरेक्टली मैं जाता हूँ अपने इंस्टाग्राम में। तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली जब फाइंड करता हूँ इंस्टाग्राम, यहाँ पर फाइंड करता हूँ, तो लेट्स मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। ओके, तो ये रहा इंस्टाग्राम। उसके बाद मैं डायरेक्टली इस पर टैप करता हूँ। टैप करने के बाद डायरेक्टली गाइस आपको अगर आपके साथ भी ऐसा कोई प्रॉब्लम हो तो आप ये स्टेप अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद आपको डायरेक्टली जाना है स्टोरेज एंड कैश मेमोरीज में, और यहाँ पर जाके आपको जो भी इसका जो स्टोरेज है उसे आपको क्लीन कर देना है। जैसे आप इसका जितना भी ज़्यादा स्टोरेज और जो कैश है उसे अगर आप डिलीट कर देते हो, यानी कि जो भी इसका डेटा है ऐप डेटा वो यहाँ पे डिलीट कर देते हो और कैश भी अगर आप डिलीट कर देते हो, तो यहाँ पर गाइस जो प्रॉब्लम है वो ईजिली सॉल्व हो जाता है। उसके बाद जो अगर आप देखोगे तो जो आपका जो इंस्टाग्राम है वो पूरा का पूरा रिफ्रेश हो जाता है, पूरा का पूरा रिफ्रेश हो जाता है। जितने भी सारे जो बग्स है आपके, जो भी प्रॉब्लम है वो इंस्टाग्राम के सॉल्व हो जाएंगे, यानी कि स्पेशली स्टोरी को लेकर। तो आपका जो इंस्टाग्राम जैसे आप इसका डेटा डिलीट करोगे तो डायरेक्टली आपको इंस्टाग्राम में जाना है, आपको फिर से अपने इंस्टाग्राम में लॉगिन करना है। तो यहाँ पर मैंने अपने इंस्टाग्राम का पूरा का पूरा जो डेटा है उसे डिलीट कर दिया, लेकिन आपके जो भी लिस्ट है वो आपको वहीं पर दिखेंगे। उसके बाद डायरेक्टली आपको जाना है और फिर से आपको लॉगिन कर लेना है अपने इंस्टाग्राम में। तो यहाँ पे मैं फिर से अपने इंस्टाग्राम में लॉगिन कर रहा हूँ। लॉगिन करने के बाद गाइस डायरेक्टली आपका जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद अगर आप चेकआउट करोगे तो मेरा जो स्टोरी है वो यहाँ पर डिलीट हो गया है, we can see right here. तो यही स्टेप आपको भी अप्लाई करना है जब भी अगर आपका इंस्टाग्राम का स्टोरी डिलीट नहीं हो रहा है आफ्टर 24 our के बाद में। तो ऐसे में आप इस स्टेप को अप्लाई कर सकते हैं। आपका कोई भी चैट बिल्कुल भी डिलीट नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ आपका जो इंस्टाग्राम का स्टोरी है वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा, यानी कि जो भी प्रॉब्लम है वो यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। तो इसी तरीके से आपको इस प्रॉब्लम को फिक्स करना है और स्टोरी को आपको डिलीट करना है आफ्टर 24 our अगर डिलीट नहीं होता है इंस्टाग्राम का। Thank you.